दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग सीखने वाले हैं ग्राफी विधि। और अगर आप किसी बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो गणित विषय से पाँच नंबर ग्राफी विधि से पक्का ही पूछा जाता है। और इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो ग्राफी विधि आप सीख जाएंगे। लेकिन एक समस्या ये है कि समीकरण अलग अलग हो सकता है। जैसे कि मैं यहाँ जो समीकरण लिया हूँ, जरूरी नहीं है कि आपके एग्जाम में यही समीकरण आए। लेकिन हाँ, अगर आप इस विधि को सीख जाते हैं तो आप ये समझ लो कि समीकरण चाहे कुछ भी हो, कोई भी हो, लेकिन आप ग्राफी विधि से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, ग्राफी विधि में सबसे इंपॉर्टेंट होता है मान सारणी तैयार करना। क्या तैयार करना? मान सारणी तैयार करना। और मान सारणी कैसे तैयार करते हैं इसको समझ लीजिए। देखिए, यहाँ हमारे पास समीकरण है दो एक्स प्लस का वाई बराबर छः। ठीक है, तो इसमें से हमें क्या करना है कि पहले आप एक्स वाले को लिख सकते हैं या पहले आप वाई वाले को लिख सकते हैं। जैसे कि अगर मैं लिखता हूँ दो एक्स तो बराबर देना होगा, और बराबर के बाद जो संख्या होता है उसको पहले लिख लेते हैं, यानी कि छः है तो छः को पहले लिख लेंगे। इसके बाद जो संख्या बच जाता है, क्या बच गया? ए भी लिख लिया, ए भी लिख लिया, अब क्या बच गया? ए वाला बच गया। ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, अगर ए प्लस में होगा तो बराबर के बाद इसको माइनस में लिखेंगे। ठीक है, और अगर ये माइनस में होता तो बराबर के बाद प्लस में लिखते। ठीक है, तो एक तो इस तरीके से निकाल सकते हैं, इसलिए x बराबर छः माइनस वाई और ये दो जो है x के साथ इसको हम नीचे कर लेते हैं। ठीक है, तो एक तो ये हो गया। दूसरा आप इसको ऐसे कर सकते हैं, चाहे तो y बराबर भी कर सकते हैं, जैसे कि दो एक्स प्लस का y बराबर छः है। ठीक है ना, तो इसको हम लिखेंगे y बराबर छः और प्लस का दो एक्स है तो बराबर के बाद क्या हो जाएगा, माइनस का दो एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो एक तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं। ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे निकालो या ऐसे निकालो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं कि इस तरीके से निकालते हैं। ओके, तो लिखेंगे दो एक्स बराबर प्लस का छः लिखेंगे, ठीक है, और प्लस का वाई है तो बराबर के बाद जाएगा क्या हो जाएगा, माइनस का वाई, इसलिए x बराबर छः माइनस वाई और ये दो है ये नीचे आ जाएगा। ठीक है, अब हमें ज़रूरत है मान सारणी तैयार करने की। ठीक है, तो लिखेंगे मान सारणी। ठीक है, क्योंकि मान सारणी से ही क्या बनता है, ग्राफ बनता है। ठीक है, तो मान सारणी में x और y दोनों का मान निकालना होता है। कम से कम आप दो मान निकाल सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा आप तीन निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, x ऊपर लिखेंगे और y नीचे लिखेंगे। ठीक है, आप इसको भुज कोटि भी बोल सकते हैं। ओके, अब यहाँ मान रखना होता है यहाँ पर। ठीक है, और मान क्या रखना होता है, तो मान अपने मर्जी से रखना होता है, हम अपने मन से मान रखते हैं, अलग अलग लोग अलग अलग ढंग से मान रख सकते हैं। छः है माइनस, तो y का मान रखना है अपने मर्जी से, तो y का मान सबसे छोटा संख्या लेंगे। ठीक है, और सबसे छोटा संख्या क्या लेंगे, देखिए सबसे छोटा संख्या वैसा संख्या लेना है जिसे इस छः में से घटाने के बाद दो से पूरा पूरा कट जाए। तो अगर यहाँ हम शून्य ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, शून्य ले लेते हैं, तो यहाँ y के जगह पर क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा।
बटा दो, तो छः में से अगर हम शून्य को घटाते हैं तो क्या बचता है, छः ही बचता है, और नीचे दो है, दो तिया छः, तो y का मान क्या रखा हमने, शून्य रखा, तो x का मान क्या आया, तीन आया, ठीक है। इसके बाद देखिए x बराबर क्या है, छः माइनस वाई बटा में दो, ओके। फिर हमें क्या करना है, y का मान रखना है। अब y का मान क्या लें, देखिए y का मान अगर मान लीजिए कि हम दो लेते हैं, माइनस दो बटा में दो, तो क्या हो जाएगा, देखिए छः में से दो घटाएंगे तो क्या आएगा, चार बटा में दो, दो दूना चार, क्या आया, दो आया, यानी कि y का मान दो रखने पर x का मान क्या आया, तो दो आया, ठीक है। अब आप कहेंगे कि सर एक क्यों नहीं रखा आपने, ठीक है। देखिए एक क्यों नहीं रखा ये आप समझ लो, छः माइनस वाई बटा में दो, तो छः माइनस एक बटा में दो हो जाएगा, छः में से एक जाएगा तो क्या बचेगा, पाँच बटा में दो है। अब एक कटेगा नहीं, अगर कटेगा तो क्या जाएगा, दो दशमलव पाँच आ जाएगा, ठीक है। इस पर भी बनेगा, ठीक है, लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा कठिन लगने लगेगा जब इस पर आप बनाएंगे तो, इसलिए हमें ऐसा मान रखना चाहिए जो अगर जोड़ने वाला रहे तो जोड़ कर दो से कर जाए, या मतलब नीचे वाले से कर जाए, या अगर घटाने वाला है तो घटा करके नीचे वाले से पूरा पूरा कर जाए, तो ऐसी संख्या हमें रखना चाहिए, ठीक है। देखिए अगर आप दो मान निकाल लेते हैं ना तो तीसरा मान स्वतः निकल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे देख लो, जैसे कि शून्य है और दो है, कितना का गैप है, दो का गैप है, तो अब हम चार रखेंगे ना तो चार से कटेगा ये, अगर आप तीन रखेंगे तो तीन से नहीं कटेगा, ये ध्यान रखना आप, ओके। अगर छः रखते हैं फिर कटता है, यानी कि हर बार दो दो का गैप चाहिए, इसमें अगर दो का गैप है तो ओके। चलिए अब हमें सेकेंड समीकरण का भुजकोटि तैयार करना है, यानी कि मान सारणी तैयार करना है, ठीक है। तो लिखेंगे फिर देखिए सेकेंड समीकरण मेरे पास है चार एक्स माइनस दो वाई बराबर चार, क्या है, चार एक्स माइनस का दो वाई बराबर चार, ठीक है। इसे तैयार करना है तो इसको पहले लिख लेंगे, बराबर देंगे और बराबर के बाद जो संख्या है उसको लिखेंगे, और ए वाला संख्या अगर माइनस में है तो बराबर के बाद प्लस में लिखा जाएगा, और प्लस में है तो बराबर के बाद माइनस में लिखा जाएगा। तो माइनस का दो वाई है, क्या हो जाएगा, प्लस का दो वाई, इसलिए x बराबर चार प्लस दो वाई बटा में आ जाएगा ए वाला चार, ओके। इसके बाद हमें क्या करना है, मान सारणी तैयार करना है, इसमें x लिखेंगे और इसमें y लिखेंगे, लिख देते हैं मान सारणी, मान सारणी, ओके। चलिए अब यहाँ मान क्या रखें जो चार से कट जाए, यही है ना। देखिए तो चार प्लस दो गुने, अगर हम यहाँ शून्य रखते हैं, क्या रखते हैं, शून्य रखते हैं बटा में चार, तो चार प्लस दो में अगर शून्य से गुना करेंगे तो क्या आएगा, शून्य ही आएगा बटा में चार, यानी ऊपर चार में शून्य जोड़ेंगे तो चार ही आएगा बटा में चार, चार एकम चार, यानी कि y का मान हमने क्या रखा, शून्य रखा, तो x का मान क्या आया, एक, यानी शून्य रखा है तो x का मान आया एक, ठीक है। अब हमें रखना है x बराबर चार प्लस दो वाई बटा में चार, तो चार प्लस दो गुने y का मान क्या रखें, देखिए y का मान अगर हम दो रखते हैं तो चार प्लस दो दूना चार बटा में चार, चार चार क्या हो जाएगा आठ, नीचे चार, चार दूना आठ, ठीक। यानी कि y का मान दो रखा है, क्या रखा है, y का मान दो रखा है, तो x का मान क्या आया, दो ही आया। ओके, यहाँ हमने एक इसलिए नहीं रखा, देखो अगर एक रखते तो क्या होता, चार प्लस दो गुने एक बटा में चार, तो चार प्लस दो एकम क्या हो जाता, दो बटा में चार, चार और दो छः बटा में चार, ये नहीं करता, ठीक है, इसलिए समस्या हो जाता, ठीक है। तो आप आप समझ गए होंगे कि मान किस तरीके से रखना चाहिए और कैसा संख्या रखना चाहिए। ओके, अब हमारे पास दो मान सारणी हैं, कितने मान सारणी हैं, दो मान सारणी हैं। अब इस मान सारणी से हमें क्या करना है, ग्राफ तैयार करना है। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे कि इस मान सारणी को एक अलग पेज पे लिख लेते हैं। क्यों लिख लेते हैं, क्योंकि जब ग्राफ के पेपर में जब हम दर्शाएंगे इसको तो बार बार हमें इस पेज पे आना पड़ेगा, ठीक है, लिख लें। चलिए, तो पहला मान सारणी है मान सारणी एक, यानी एक समीकरण का है, और दूसरा है मान सारणी दो, ये दूसरे समीकरण का है। ओके, तो इसमें x, इसमें y, इसमें x, इसमें y, ठीक है। क्या है, तीन, इसका शून्य, इसका दो, इसका दो, और इधर है एक शून्य एक शून्य दो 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 दो, ठीक है। अब ग्राफ पेपर पर चलते हैं और इसको दर्शाते हैं। देखिए, ये है मूल बिंदु, इसका निर्देशांक शून्य कॉमा शून्य होता है, इधर x है, इधर भी x, इधर y है और नीचे भी y होगा, ठीक है। इधर प्लस में होगा, इधर माइनस में, इधर प्लस में होगा और इधर माइनस में होगा। ओके, अब हमारे पास जो मान सारणी था ये क्या था, देखिए समीकरण एक का था x का मान तीन, y का मान शून्य, ठीक है। इससे पहले क्या करें कि यहाँ नंबर लिख देते हैं, एक दो तीन चार पाँच, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, ठीक है। एक दो तीन, यहाँ एक दो तीन, ये माइनस में आ जाएगा, ठीक है। तो x का मान तीन, y का मान शून्य, x का मान तीन और y का मान शून्य या x का मान शून्य सबका यही होगा, ठीक है। तो एक बिंदु यहाँ आ जाएगा, ठीक। इसके बाद क्या है, x का मान दो, y का मान दो, x का मान दो है और y का मान भी दो है, ठीक है। तो दो के ऊपर और दो के इधर ये बिंदु है, यहाँ आ जाएगा, ठीक है। यहाँ क्या करना है कि एक लकीर खींच देना है, ठीक है।
और इसका निर्देशांक लिख देते हैं। ये क्या है, तीन कॉमा शून्य, तीन कॉमा शून्य और ये है दो कॉमा दो। ओके, चलिए ये जो है समीकरण एक का है, ठीक है, हम लिख देंगे समीकरण का नाम। इसके बाद में समीकरण दो का क्या है, ये देखिए, x का मान एक, y का मान शून्य, x का मान एक, y का मान शून्य और x का मान दो, y का मान दो, x का मान दो और y का मान दो, ए बिंदु है, ठीक है, ये दोनों बिंदु को मिला देते हैं। तो दोनों बिंदु को मिलाने के बाद ए आया, ठीक है। चलिए क्या है, x का मान एक, y का मान शून्य, ए बिंदु है। और अगर हम चाहें तो समीकरण का नाम भी लिख सकते हैं। देखिए समीकरण का नाम क्या है, समीकरण एक का दो एक्स प्लस वाई, क्या है, दो एक्स प्लस का वाई बराबर छः, और ये जो समीकरण है ये है चार एक्स माइनस दो वाई बराबर चार, ठीक है, ये है समीकरण। तो इस प्रकार ये दोनों रेखा एक दूसरे को कहाँ पे प्रतिच्छेद कर रहा है, तो इस बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहा है, इसी बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहा है ना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये जो बिंदु हो जाएगा इसी में x का मान देखना है, x का मान क्या था, दो, क्या है दो, और y का मान क्या है तो दो, ठीक है, यानी कि x का मान दो और y का मान दो, यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ग्राफीय विधि से बनाने पर, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ग्राफीय विधि समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो Unlock Study के प्लेलिस्ट में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।